ये बहुत ही अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं और मुझे ये हो रहा है कि कुछ भी। भाई इस तरफ देखें आप, सामने की तरफ mini zoo है, इसका नाम Jimmy's pets and pets planet भी है। अभी यहाँ भी हम जाके देखेंगे अंदर के क्या क्या इधर ज़ू में कौन कौन से पेट्स हैं, कौन कौन से एनिमल्स हैं और बर्ड्स हैं, और चल के अभी देखेंगे अंदर के। अभी जैसे जैसे शाम होती जा रही है यहाँ काफ़ी ज़्यादा फैमिलीज नज़र आने लगी हैं। इस तरफ अगर आप देखें तो बोट राइड भी स्टार्ट होने की तैयारी है। ये nun house है, ये भी तकरीबन खुल चुका है, तो अभी चलते हैं nun house भी देखते हैं। अच्छा गाइस, तो अभी मैं ज़ू सेक्शन में एंटर हो गया हूँ और देखें ना काफ़ी बड़ा ज़ू सेक्शन है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेट्स इधर रखे हुए हैं। इस तरफ खरगोश है और मुझे सबसे अच्छी चीज़ ये लगी इन्होंने सारी डिटेल्स भी लिख के लगाई हुई हैं कि कौन कौन सी चीज़ें यहाँ हैं। जैसे कि यहाँ देखें खरगोश है इस तरफ, इस तरफ फ्लेमिंगोज हैं। आगे की तरफ मुझे काफ़ी काफ़ी बड़े बड़े ऑस्ट्रिच भी नज़र आ रहे हैं। अच्छा इस तरफ डक्स का सेक्शन है, ये डक्स देखें ये काफ़ी सुकून में बैठी हुई हैं। अच्छा आगे की तरफ तो देखें काफ़ी ज़्यादा। अच्छा एक और ये चीज़ है कि यहाँ आप आके बच्चे हाथ भी लगा सकते हैं, ये सिर्फ पिंजरों से ही नहीं देख सकते, अगर आप चाहें तो इनको टच भी कर सकते हैं। और ये क्या इस तरफ काफ़ी बड़े साइज़ का यार ये पाइथन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है यार ये। एक भी नहीं दो भी नहीं, काफ़ी ज़्यादा है, बल्कि ये मेरे हिसाब से 4-5 एक साथ हैं। और ये आप यहाँ लोग आके इसको हाथ में भी ले सकते हैं और इनको अपने गले में डालते हैं। अभी अच्छा यहाँ डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेप्टाइल्स हैं, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं। ये क्या है भाई, ये है रेड स्पॉटेड रेड स्नेक है। अच्छा ये माउस आ गया, वाइट माउस है। और ये काफ़ी, ये भी कोई नई नस्ल की लिजर्ड्स हैं, ये भी दो की दो दो देख सकते हैं आप एक ही शेल्फ में। और ये भी लिजर्ड है, इस तरफ साइड में बैठी हुई है। अच्छा नीचे की साइड पे, अच्छा यहाँ आप देख सकते हैं ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ रोडेंट्स हैं। और ये देखें ये क्या खा रहा है भाई, ये लिखा हुआ है हेजहॉग, ये भी कुछ खाने में मसरूफ़ है।
और इस तरफ हैं, ऊपर भी कुछ देखें वो बैठा हुआ है। इस तरफ टॉर्टोइज हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है यार ये। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ अंदर की तरफ इतनी ज़्यादा आपको एक्टिविटीज़ मिलती हैं और इतना। ओहो, ये क्या चीज़ है भाई? इस तरफ बहुत ही कोई खूबसूरत चीज़ है ये, मैं पहचान नहीं पा रहा है क्या है, खरगोश है क्या है। इस तरफ तो ये खरगोश हैं, रैबिट्स हैं, ऑर्डिनरी रैबिट लिखा हुआ है इस तरफ, जैसे कि देख सकते हैं। ये देख के मुझे समझ नहीं आ रहा, ये भी कोई खरगोश की ही नस्ल लग रही है। और इस तरफ ये कबूतर हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है, इनका आप देख सकते हैं। हाँ, ये भी खरगोश हैं। अब इनका फेस नज़र आया, वरना तो फेस नज़र नहीं आ रहा था। नहीं, इन पे बाल ज़्यादा आए हुए हैं क्या है शायद। और ये ऑर्डिनरी रैबिट्स हैं, ये भी बहुत खूबसूरत, दो अदद देख सकते हैं, कुछ खाने में मसरूफ़ हैं। इस तरफ माउंटेन शीप है, ये भी बैठी हुई है सुकून से अपना। यहाँ गोल्डन बफ हेन है। ओहो, ये भी कोई ख़तरनाक किस्म की लिजर्ड लग रही है देखने से। देख रहे हैं आप, क्रोकोडाइल की ही फैमिली से है ये, बल्कि क्रोकोडाइल ही है शायद, छोटा क्रोकोडाइल है। अब सेंटर में देखते हैं, यहाँ काफ़ी चीज़ें गुजर गई जो कि हमने नहीं देखी। ये देखें जाइंट साइज ऑस्ट्रिच, ये तो बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसी चीज़ है जिसको देख के बच्चे, क्योंकि ये हर जगह नहीं दिखते। ये आपको देखें, साइज़ देखें इसका, अगर आपको नज़र आ रहा है क्लियर। ये रहा इसका चेहरा। और ऑस्ट्रिच हमने देख लिया। ये क्या चीज़ है? ये सारे बर्ड्स हैं सेंटर में। चलें अब दूसरी तरफ देखते हैं चल के, इस तरफ क्या क्या चीज़ें हैं। ओह, यहाँ पैरेट है, मकाओ। और ये रहा सेंटर में, अगर आपको नज़र आ रहा हो तो। और ये आ गया, क्या है ये, डियर है? चेक करते हैं यहाँ पे। हाँ, ये है चिनकारा डियर। काफ़ी साफ़ सुथरा इनका इस तरफ की जगह है और इन्होंने बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मेंटेन रखा हुआ है, साफ़ सुथरा रखा हुआ है। इस तरफ देखें ये क्या है, वाइट डियर। इस तरफ वाइट डियर है।
सुकून से बैठा हुआ है और काफ़ी बड़े साइज़ का डियर है ये। इस तरफ टॉर्टोइज है, हाँ भाई नज़र नहीं आ रहा, स्टार टॉर्टोइज अच्छी ये रहा। तो देखने से पता भी नहीं लगा, मुझे ऐसा लगा बीच में पत्थर पड़ा हुआ है। और यहाँ भी दो अदद बड़े बड़े साइज़ के, ये देखें अफ्रीकन है, ये क्या है, ये भी कोई टाइप ऑफ वही लग रहा है। अच्छा इस तरफ पीकॉक, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दिखा दिया था। तो गाइस आपको अंदाज़ा हो गया होगा ये जगह काफ़ी ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर करने वाली है, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। और बच्चों के साथ अगर आप यहाँ आते हैं तो बच्चे तो एंजॉय करेंगे ही और साथ साथ उनको सीखने को भी मिलेगा। सब जानवरों के नाम वगैरह मेंशन हैं, उनकी जो जो ब्रीड्स हैं वो सब उसके बारे में सब डिटेल लिखी हुई है। और हर तरह के हैं, बल्कि यहाँ आपने देखा रेप्टाइल्स भी हैं और बर्ड्स भी हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग जगह है जो कि यहाँ आके ज़रूर एक्सप्लोर करें। जब भी taleemi bagh आएँ तो इस पेट सेक्शन में जो कि पेट ज़ू है यहाँ आएँ और इनको भी, इस जगह को भी आप इंजॉय करें। गाइस मैं इस तरफ इस वक्त मौजूद हूँ हाउस ऑफ नन के सामने, जो कि taleemi bagh में ही है, पार्क में। और यहाँ आपको आवाज़ों से अंदाज़ा हो रहा होगा, बहुत ही खौफनाक अंदर से आवाज़ें आ रही हैं। और इस तरफ एक बहुत ही खौफनाक सा मास्क भी लटक रहा है। तो बस अब अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या किस तरह की जगह है, कितना हॉरर है ये जगह, और एक्सपीरियंस करते हैं। तो गाइस अभी हम एंटर होने लगे हैं और यहाँ से आवाज़ों से ही ये मुझे बहुत ही खौफनाक आवाज़ें आ रही हैं। ये यहाँ की एंट्रेंस है। अच्छा यहाँ से देखें, अच्छा ये स्टार्ट होते ही बिल्कुल इस तरफ एक कबर नुमा बनी हुई है जगह, और इस तरफ ये आगे चलते हैं देखते हैं। अच्छा बहुत ही खौफनाक सी आवाज़ें हैं, मुस्तकिल आप अंदाज़ा हो रहा होगा। इस तरफ ये बहुत ही अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं और मुझे ये हो रहा है कि कुछ भी कब अचानक से कोई चीज़ सामने देख सकते हैं आप। बहुत ही एक ताबूत पड़ा हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा इसमें कोई ऐसा लग रहा है जैसे कोई है अंदर। और ये इस तरफ ओ बहुत ही हर जगह मूवमेंट्स वगैरह। ये देखें यहाँ एक पिंजरे नुमा जगह है।
और ये बेड भी है भाई। अच्छा, ये सामने की तरफ देखें एक और डॉल की तरह का और एक स्केलेटन नुमा पड़ा हुआ है। अच्छा, काफ़ी अच्छे से इन्होंने यहाँ डरावनी अंदाज में इसको वो किया हुआ है। आगे चलते हैं, देखें, ये देखें एक टेलीफोन, इसमें भी अंदर एक लाइट सी चल रही है। तो यहाँ का आवाज़ें हैं ना। अच्छा, मैं सामने मुझे लग रहा है कोई बैठा हुआ है, बहुत ही ख़तरनाक है। मुझे नहीं पता इनमें से कौन चल सकता है, कौन हिल सकता है। ये देख रहे हैं आप, बहुत ही ख़तरनाक। ओ, इस तरफ फ्रिज भी है, इसमें मैं देख रहा हूँ अजीब अजीब सी चीज़ें रखी हुई हैं, आप देख सकते हैं। हर तरफ ही कोई ना कोई चीज़ ऐसी है जो कि, ये देखें बीच में फ़ैन, ये क्या चीज़ है भाई, ये बहुत, ओए! ये देख सकते हैं, ये बहुत ही ख़तरनाक इनका। और भाई बहुत ही ज़्यादा हॉरर फीलिंग है यहाँ, मैं आपको बता नहीं सकता, मेरे अभी इस टाइम रोंगटे खड़े हो गए हैं। और ये हो आप देख रहे हैं पीछे भी लोगों के डरने की आवाज़ें आ रही है, जो लोग यहाँ देखने आए हुए हैं। सो गाइस, ये इस तरफ से एग्जिट का रास्ता है और बहुत ही कोई अमेजिंग मैं कहूँगा कि ये अभी भी मुस्तकिल मुझे पीछे से आवाज़ें आ रही हैं। गाइस, आज की वीडियो को यहाँ एंड करते हैं। उम्मीद है आपको taleemi bagh का हमारा जो टूर था और जो जो हमने चीज़ें यहाँ एक्सपीरियंस की, जैसे कि जुरासिक पार्क में गए, बोट राइड ली यहाँ की और हाउस ऑफ नन देखा, तो उम्मीद है आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। ज़रूर आएँ अपनी फैमिली के साथ, बहुत ज़्यादा अच्छी जगह है और वीकेंड्स पे यहाँ काफ़ी ज़्यादा फैमिलीज़ भी आई हुई होती हैं। और सबसे अच्छी चीज़ यही है कि यहाँ सिर्फ फैमिली को ही एंट्री अलाउ है, अगर कोई सिंगल लड़के आते हैं तो उनको एंट्री भी नहीं है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, यहाँ आके आप इस इन्वायरमेंट में एंजॉय करें। और उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो उसको शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अगर चैनल पे नए हो तो। इंशाल्लाह नई फिर किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ वीडियो में मिलेंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।